स्टार्ट करेंगे मैथमेटिक 10th क्लास का साइंस क्रूप उसका है हमारे पास एक्सेसाइज नमबर 1.5 तो 1.5 आज स्टार्ट करेंगे उसका क्वेस्ट नमबर 1 है Find Determinants के Determinants क्या होते हैं? मैट्रिक्स के हमतर हमने पहले काफी सरे उप्रेशन सीखे उसमें हमने Determinants के ओपर भी पहले एक लेक्चर हमारा गया है लेकिन इसको repeat करते हैं आज आगे कि Determinants कैसे Find करना है ऐसा है कि यह हमारे पास एक मैट्रिक्स है मैट्रिक्स A जिसके Elements है माइनस 1, 2, 1, and 0 तो इसका Determinants हम कैसे Find करेंगे? कि By Taking Determinants तो हम बोद साइड्स पे Determinants लेंगे जैसे यह होगा SM Straight Lines Parallel Lines टाइप हम इस तरह भी बना देंगे और इदर भी मैट्रिक की Square Bracket को हम Change कर देंगे Straight Lines से इसका मतलब होता है Determinants मतलब यह जो चीज हमने बनाई यह Determinants को Represent करेंगी तो इसके बाद अब इसका Operation कैसा है Operation ऐसे कि हम इस Element को इससे और इसको इससे Multiply करेंगे और इनके Center में हम Minus का Sign जो है वो Place करेंगे कैसे? Minus 1 into 0 and 2 into 1 और Center में क्या आएगा? Minus और यहने Solve करते हैं तो यह Minus 1 को 0 से multiply करते हूँ तो यह आएगा 0 और 2 को 1 से multiply करते हूँ तो यह आएगा 2 तो Answer आएगा Minus 2 तो A का Determinant जो है आया यह है Minus 2 इसना हमारा Next है Matrix B है इसी का Second Part है B Matrix उसमें Elements नहीं 1,2,3 1,2,3 Minus 2 इसमें भी आप Determinant लें बाई Taking Determinants यह भी कैसे हुआ? यह B भी Determinant लें लें आपने और इसमें 1,2,3 and Minus 2 यह Straight Line Determinant Line से आपने इसे Express किया इसमें वेसी उपरेशन कोई भी ओपरेशन हो तो Plus को Minus किसाब Multiplication को Minus ऐसे नहीं करना आप इनके बीच में कोई इसी भी Bracket से जो है नब वो Identify करें उसे तो इसी तरह जैसे यहां Minus आ गया तो हमने इसको Bracket में अगर दिया अब इसे Solve करते है Minus 2 and Minus 6 तो आंसर आ गया Minus 8 एक Determinant और Question करते है Question है जी Part 3 है इसका C C है 2 3 3 2 2 3 3 2 2 2 इसको भी हम ऐसे करेंगे By taking Determinants यहने C का भी Determinant ले लिया और इदर भी आपने 3 3 2 2 Determinant लिया इसे भी Solve करेंगे हम कि 3 into 2 Minus 3 into 2 इसका आ गया 6 minus 6 इसका अंसर आ गया 0 जो 0 होते हैं वो Singulars होते हैं खैर यह हम Next अपने Questions में करेंगे तो यह फिलाल यहां तक ही करते हैं कि Determinant of C is equal to 0 तो यह था हमारा Question No.1 अब हम चलते हैं अपने Question No.2 की तरफ किस No.2 है यहां यहां हमने identify करना है कि कौन से matrix singular हैं और कौन से non-singular matrix हैं तो उसमें हम हमारे पास जो singular non-singular find करने का तरीका वही जो अभी हमने सीखा कि हम किसी भी matrix का determinant लेंगे determinant का answer अगर 0 आता है तो वो singular होगा और अगर उसका answer non-0 आता है other than 0 आएगा कुछ भी 0 के इलावा negative हो positive हो other than 0 हो तो वो non-singular कहलाएगा इसके लिए हम question number one इसका देखते हैं matrix A है हमारे पास A हमारे पास है जी 3, 2, 6, 4 3, 2, 6, and 4 जैसे मैंने आपसे बोला कि हमारे पास एक ही तरीका है determinant का हम करेंगे by taking determinants वो कैसे होगा हम A का भी determinant ले लेंगे और इस तरह हम इस तरह भी 3, 2, 6, and 4 अब हम इन्हें solve करते हैं 3 into 4 minus 2 into 6 तो यह आगे है 12 minus 6 6, 2 is at 12, 4, 3 is at 12, sorry यह दोनों ही 12 भी है तो इसका अंसर आगे है जिस 0 अब हम देखते हैं कि determinant of A is equal to 0 अब हम कहते हैं so determinant of A is 0 so so A matrix is a singular matrix क्योंकि इसका आंसर जो है वो 0 आगया इसलिए अब यह determinant जो matrix है A चुकि जिसका determinant 0 आएगा वो singular matrix केल आएगा अगर इसका अंसर कुछ और होता तो यह non-singular होता और जिसका 0 आए जो singular हो उस पे solution set find करना जो है वो possible नहीं होता इसलिए हम next देखते हैं आगे इसकी further condition आएगी उसी पे हम discuss करेंगे आगे है जी part 2 में जलते है बी 4,3,1,2 4,3,1,2 तो यह है जी B तो B का हम determinant लेंगे वो कैसे 4,3,1,2 4 into 2 minus 3 into 1 तो यह आजएगा 8 minus 3 तो यह आगे है जी 5, determinant of B is 5 यह है यह है वो इस नोट इक्वल to 0, is equal to 5, so mean is not equal to 0. so we can say it is non singular singular matrix अगर 0 होता तो singular matrix हम कह सकते हैं कि जो A है वो singular matrix है जबके B जो है वो non singular matrix है लेकिन हम ऐसा कहेंगे कब जब हम उसका determinant ले ले लेंगे तो determinant से हम यह decide करेंगे कि singular कौन होगा और non singular कौन होगा तो हम आगे चलते हैं जी इसका C part देखते हैं वो क्या है C part है 7, 3 minus 9, 5 7, 3 minus 9 and 5 तो आप करेंगे by taking determinants तो हम इस तरह से इसका भी determinant और इसका भी determinant ले ले लेते हैं तो यह 7 into 5 minus 3 into minus 9 तो यह आज जगा 35 minus minus plus तो यह आगा 27 तो 35 and 27 कितना होगा 62 यह determinant of C जो है वो होगा 62 तो so determinant of C is not equal to 0 so we can say that C matrix C matrix is non non singular singular matrix तो students अभी हमने सीखा determinants कैसे लेते हैं फिर हमने सीखा determinants के process से ही के singular matrix कि इनको बोलेंगे और non singular matrix हम किन को बोलेंगे तो यह था जी exercise 1.5 का question number 1 and question number 2 अब हम चलते हैं question number 3 की तरफ question number 3 है हमारा के find multiplicative inverse find है जी question number 3 multiplicative inverse तो multiplicative inverse होता क्या है यानि इसको हम बोलते है हमें multiplicative inverse हमारे पास इसका matrix A है minus 1, 2, 3 and 0 A matrix है जी minus 1, 2, 3 and 0 इसमें हमने find ये करना है multiplicative inverse of A matrix हमें जस्ट इसके लिए A matrix चाहिए है वो हमें उन्हें दिया हमें जस्ट एक value देंगे उसके बाद तमाम values हमें खुद find करना होगी हम देखते हैं इसका formula क्या है multiplicative inverse होता है ad joint of A over determinant of A यानि हम multiplicative inverse find कर सकते हैं अगर हमारे पास ad joint की value हो और हमारे पास determinant की value हो ये दो चीज़ें हमारे पास अगर हों तो हम easily जो multiplicative inverse find कर सकते हैं इसलिए हम सबसे पहले ये दोनों चीज़ें find करेंगे ad joint जी ad joint और determinant हम चुके पहले मालुम कर चुके कैसे करते हैं लेकिन again इस question में हम इसे देखते हैं ad joint of a ad joint कैसा है कि जो first arrow हो उसकी हम places change कर देते हैं यानि इसको हम first arrow बोलेंगे इसकी places यानि इसको इदर और इसको इदर second arrow के हम sign change करेंगे अगर plus होगा तो minus अगर minus होगा तो plus इस तरह से ये हमारे पास जो भी value बनेगी इस तरह करने से वो होगी ad joint देखें हमने ad joint of a find कर लिया अगर हम करेंगे determinant यानि एक अपि determinant कैसे होगा minus 1, 2, 3 and 0 ad joint भी हमने find किया इसको हम इससे multiply करेंगे और इसको इससे करेंगे यानि minus 1 into 0, 2 into 3 यह क्या 0 minus 6 mean minus 6 हुआ determinant of a दोनों चीज़ें हमारे पास आ गए हमारे पास ad joint भी आ गया और हमारे पास determinant भी आ गया भी इन दोनों values को हम इस formula में put करेंगे वो कैसे कि हमारे पास है जी यह formula हम सबसे पहले लिखेंगे ad joint of a divided by determinant of a ad joint है जी ad joint हम यह वाली value प्लेस करेंगे 0 minus 2 and minus 3 and minus 1 minus 2 minus 3 minus 1 divided by minus 6 अब हम यह minus 6 को सब के नीचे place कर देंगे 0 by minus 6 minus 3 by minus 6 minus 2 by minus 6 and minus 1 over minus 6 यह जी हमारी values भी यहाँ determinant of a की place पे आ गए अब हम इने solve कर देते हैं finalize करते हैं 0 के नीचे कुछ भी है वो हुआ 0 यह minus minus है गया and 1 by 3 1 over 3 यह भी minus minus है गया 1 by 2 यह भी minus minus है गया and 1 over 6 यह है जी multiplicative inverse of a इस तरह से हमारे पास multiplicative inverse निकल आए तो इस तरह से कोई भी matrix हमें मिलेगा तो हम इस तरह से multiplicative inverse find कर सकते हैं तो mean हमने आज सीखा 1.5 का question no.1, question no.2, question no.3 question no.1 में हमने determinant सीखे, question no.2 में हमने singular non singular method सीखा और question no.3 में हमने जो inverse कैसे multiplicative inverse find कैसे करते हैं हमने वो सीखा तो यह था जी आज का हमारे lecture अब next हम करेंगे अपने next lecture में कर सकते हैं झाल झाल